सभी मित्रों को जय जय सिया राम। प्रभु श्री राम एवं हनुमान जी की कृपा हमारे सभी मित्रों पर बनी रहे, यही हमारी मंगल कामना है। तो हनुमान जी प्रभु श्री राम के परम भक्त हैं और हनुमान जी आज भी इस पृथ्वी पर सशरीर हैं, क्योंकि उन्हें माता सीता से अजर और अमर का वरदान प्राप्त है। ऐसे तो हनुमान जी की पूजा प्रत्येक दिन करना चाहिए, लेकिन मंगलवार हनुमान जी की पूजा के लिए विशेष दिन है। मंगलवार के दिन हनुमान जी की आराधना करने से व्यक्ति की सभी मनोकामनाएँ पूरी होती है। हनुमान जी को संकट मोचन भी कहा जाता है, क्योंकि हनुमान जी अपने भक्त के के कष्ट को नहीं देखना चाहते हैं। तो अक्सर लोग मंगलवार के दिन हनुमान चालीसा का पाठ करते हैं। तो आइए हनुमान चालीसा पढ़ने के क्या लाभ हैं। तो हनुमान जी को अष्ट सिद्धि और नौ निधि के दाता कहा गया है। जो व्यक्ति नियमित रूप से हनुमान चालीसा का पाठ करता है, उसकी हर मनोकामना हनुमान जी पूर्ण करते हैं। जो लोग बराबर बीमार रहते हैं, वो अगर नियमित रूप से हनुमान चालीसा का पाठ करें तो उन्हें रोगों से मुक्ति मिलती है। अगर आप आर्थिक तंगी से गुजर रहे हैं तो आप हनुमान चालीसा का पाठ कीजिए रोज, तो आपको सभी प्रकार की आर्थिक समस्याओं से मुक्ति मिल जाएगी। हनुमान चालीसा का पाठ जहां होता है वहां नकारात्मक शक्ति नहीं आ सकती है। हनुमान चालीसा में वर्णित है कि भूत पिशाच निकट नहीं आग आ, नहीं आए महावीर जब नाम सुनाबे। भूत पिशाच निकट नहीं आवे या महावीर जब नाम सुनाबे। तो रोजाना हनुमान चालीसा का पाठ करने से सभी प्रकार की नकारात्मक शक्तियां आपसे दूर रहती है, साथ ही भय से भी मुक्ति मिलती है और व्यक्ति का मनोबल बढ़ता है। अगर आप अनिद्रा के शिकार हैं, आपको नींद नहीं आती है, आपको रात में बेचैनी रहती है, तो आप नियमित रूप से हनुमान चालीसा का पाठ कीजिए, क्योंकि हनुमान चालीसा का पाठ व्यक्ति को मानसिक शांति प्रदान करता है, जिससे अच्छी नींद आती है और जीवन में उन्नति का मौका मिलता है। लेकिन हनुमान चालीसा ऐसे तो प्रभु का नाम भाव को भाव अनखाल सुहूं नाम जपत मंगल दिशि दसूं, आप कैसे भी अगर भगवान का नाम लें तो आपको तो फायदा ही होगा। लेकिन हनुमान चालीसा के पाठ करने के कुछ नियम हैं। सबसे पहले आप ब्रह्म मुहूर्त में उठकर स्नान ध्यान करके और एक पूजा के लिए चौकी बिछा लें, उस पर भगवान श्री राम दरबार की मूर्ति को ज़रूर रखें। भगवान राम दरबार के मुक्ति मूर्ति रखने के बाद आप गणेश जी का पूजन करें, उसके बाद प्रभु श्री राम का करें और उसके बाद हनुमान चालीसा का पाठ करें। और अगर आपसे संभव होता है तो मंगलवार के दिन जो सतवार पाठ कर कोई या छूट ही बंदी महासुख होई। अगर सौ बार अगर हनुमान चालीसा का पाठ अगर आप करते हैं मंगलवार के दिन तो आपको सारी समस्याओं से मुक्ति मिल जाएगी। आपको कभी दैहिक, दैविक और भौतिक ताप नहीं सताएँगे। तो बोलिए जय जय सिया राम, जय जय हनुमान।